जय श्री राम भक्तजनों। प्यारे भक्तों, अगर आप अमर होना चाहते हैं तो इस यौगिक क्रिया को प्रतिदिन ज़्यादा से ज़्यादा करें। आप अमृत को प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन जो हम बताने जा रहे हैं, ये बहुत ही गुप्त यौगिक क्रिया है। हमारे गुरुदेव का आदेश है कि कलयुग के जीवों को यह ज़रूर बताई जाए। अगर अमृत को प्राप्त होना चाहते हैं तो आप अमर हो सकते हैं, क्योंकि इस क्रिया के करने से प्रतिदिन उम्र बढ़ती है। और जब प्रतिदिन अमर उम्र बढ़ेगी, आप प्रतिदिन इस अभ्यास को करेंगे तो आप अमृत को ज़रूर प्राप्त कर सकते हैं, आप अमर हो सकते हैं। लेकिन आप अमर होना चाहेंगे तो, क्योंकि बहुत से ऋषि मुनि संत इस तरह के हुए हैं जिन्होंने इस प्रक्रिया को किया और उनकी उम्र 200, 250, 300, 500 साल तक हुई, लेकिन उनको फिर शरीर से घृणा होने लगी। उन्होंने संकल्प के द्वारा अपने शरीर को छोड़ दिया। क्योंकि ऐसा होता है कि जब कोई चीज़ नहीं मिलती है तो उसकी इच्छा होती है, और जब कोई चीज़ मिल जाती है तो इच्छा समाप्त हो जाती है। तो प्यारे भक्तों, अगर आप अपनी उम्र को बढ़ाना चाहते हैं और आप अमर होना चाहते हैं तो यह आपके अपने हाथ में है। तो आप ध्यान से सुनें और समझें, और आ, आप अगर अपनी उम्र को बढ़ाना चाहते हैं, अमर होना चाहते हैं, या फिर अपनी इच्छाओं को तुरंत पूरा करना चाहते हैं, तब भी ये क्रिया बहुत अच्छी तरह से प्रभाव दिखाती है। तो अब आप ध्यान से सुनें, आपने करना क्या है। बहुत ही आसान क्रिया है, बहुत ही आसान अभ्यास है, आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। और इसके अभ्यास के करने के लिए, इस क्रिया को करने के लिए किसी भी समय कर सकते हैं, किसी भी तरह से कर सकते हैं। कोई नियम नहीं है, कोई कानून नहीं है और कोई समय नहीं है। और किसी भी तरह से शुद्ध अवस्था, शुद्ध या अशुद्ध अशुद्ध अवस्था में कैसे भी कर सकते हैं। तो करना क्या है, आपने करना यह है कि आपने श्वास को खींचना है और रोकना है।
उसके बाद जितनी देर आपसे रुके, उसके बाद छोड़ देना है। तो प्यारे भक्तों, हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि इस प्रक्रिया को आप जितना समय रोज करेंगे, सपोज़ करो आपने इसको पाँच मिनट प्रतिदिन किया, आधा आधा मिनट करने के बाद या दस मिनट किया तो उतना ही आपकी उम्र अपने आप बढ़ जाएगी। जितनी आप उम्र लेके आए हैं, वो उम्र तो है ही, लेकिन इस प्रक्रिया को अगर आप करेंगे तो आपकी उम्र हंड्रेड परसेंट बढ़ने लगेगी। और आप प्रतिदिन ज़्यादा से ज़्यादा इस अभ्यास को करेंगे तो आपकी उम्र बढ़ती ही चली जाएगी, आपकी कभी उम्र ख़त्म ही नहीं होगी। जब आप उसको छोड़ देंगे उस क्रिया को तो आपकी उम्र वहीं रुक जाएगी और जितनी बढ़ चुकी है उतनी बढ़ गई, उसके बाद आपका प्राणांत हो सकता है। अगर आपने अमृत को प्राप्त करना, अमर रहना, मरना ही नहीं है, मृत्यु को प्राप्ति नहीं होना है, तो इस प्रक्रिया को आप नियमित रूप से ज़्यादा से ज़्यादा करें। और दूसरी बात यह है कि इस प्रक्रिया को अगर आप करते हैं तो आपकी उम्र तो बढ़ेगी ही, आपकी बीमारियाँ भी कम होंगी और आपकी इच्छा भी तुरंत पूरी होने लगेंगी। जैसे जैसे आपका अभ्यास बढ़ेगा, आपकी इच्छाएँ भी धीरे धीरे पूर्ण होने लगेंगी और आध्यात्मिक क्षेत्र में तो आपकी बिना किए अपने आप उन्नति होने लगेगी और आपका ध्यान भी लगने लगेगा, क्योंकि अभ्यास जब ज़्यादा हो जाएगा तो अपने आप आपका अभ्यास जब बढ़ जाएगा तो आपका ध्यान अपने आप घटित होगा, आपको ध्यान करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो भक्तों, इस यौगिक क्रिया के कितने फ़ायदे हैं आप खुद ही समझ लें। तो अब आशा करते हैं हम कि आपने अच्छी तरह सुना होगा, समझा होगा और इस अभ्यास को ज़रूर करेंगे और हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।